इस वक्त की एक बड़ी खबर हम आपको बताने वाले हैं। दरअसल Bihar में Lockdown को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar का बड़ा बयान आ गया है। साथ ही Bihar के ऐसे लोग जो अभी तक किसी दूसरे राज्यों में हैं, उनके लिए भी Nitish Kumar ने बड़ी बात कही है। Nitish Kumar ने सबसे पहले तो ये कहा कि वैसे लोग जो काम करने के लिए किसी दूसरे राज्यों में गए हैं, वैसे लोगों को जल्दी Bihar लौट आना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम लोगों ने महामहिम राज्यपाल जी के साथ 17 तारीख को मीटिंग तय किया है, उसमें आगे की रणनीति तय की जाएगी। उन्होंने कहा कि हमारी टीम कोरोना को लेकर बहुत ही सक्रिय है और चिंतित भी है। हम सभी से विचार विमर्श कर रहे हैं क्या करना चाहिए और क्या होना चाहिए। Nitish Kumar ने लोगों से ये अपील भी की है कि बिना वजह घर से ना निकलें और ज़्यादा से ज़्यादा मास्क का इस्तेमाल करें और सोशल डिस्टेंसिंग का भी ख्याल रखें। उन्होंने कहा कि लोगों का टेस्ट होना ज़रूरी है ताकि पता चल पाए कि कौन से क्षेत्र में कोरोना के ज़्यादा मामले हैं। Nitish Kumar ने Bihar के उन लोगों के लिए बड़ी बात कही है जो किसी दूसरे राज्यों में रह रहे हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे लोग जो Bihar से बाहर रह रहे हैं उन्हें जल्दी Bihar लौट आना चाहिए। साथ ही उन्होंने Lockdown वाले सवाल पर कहा कि अपने राज्य में जो कुछ करना है उनको लेकर हम 17 तारीख को राज्यपाल के नेतृत्व में सभी दलों के साथ जरूरी मीटिंग कर रहे हैं, उसमें निर्णय लिया जाएगा कि क्या करना चाहिए और क्या होना चाहिए। Nitish Kumar ने साफ कर दिया कि जिस तरह स्थिति बिगड़ रही है, अगर ऐसा ही रहा तो उसके लिए जो कदम उठाना होगा उसके लिए हम लोग तैयार हैं। साथ ही Nitish Kumar ने ज़्यादा से ज़्यादा आरटीपीसीआर टेस्ट करवाने को लेकर जोर दिया है। तो Nitish Kumar के बयान से ये साफ झलक रहा है कि 17 तारीख की अहम मीटिंग में Bihar में Lockdown लगाने के मामले पर ज़्यादा जोर दिया जाएगा। जिस तरह Nitish Kumar ने दूसरे राज्यों में रह रहे लोगों को लौटने की नसीहत दी है, वैसे साफ होता है कि Bihar में Lockdown की स्थिति बहुत जल्द देखने को मिल सकती है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। खबर पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।